ओके, हमने अरेज की बेसिक डेफिनेशन तो समझ ली, ठीक है। अब अरेज के मेथड्स जो होते हैं <clears throat> एग्जीक्यूशन के, उसको देख लेते हैं JavaScript पे। हम बना लेते हैं हमारा थर्टीन्थ, यहाँ लिख देता हूँ JavaScript array method dot H T M L. अपनी बॉयलर प्लेट ले आते हैं जल्दी से, आ जाओ नीचे। यहाँ एक हेडिंग टैग ले लेता हूँ, यहाँ लिख देता हूँ JavaScript array method. Okay okay, एक बार लाइव सर्वर देख लेते हैं ओपन है कि नहीं है। रिफ्रेश करते हैं, हमारा थर्टीन्थ ये आ गया। ओके ठीक है। देखो JavaScript भी अगर हम जैसे हमने स्ट्रिंग्स में देखा था, नंबर में देखा था, सबके मेथड्स होते हैं, है ना, तो वैसे ही अरेज के भी मेथड्स होते हैं, उनको पर्टिकुलरली उसके ऑब्जेक्ट को एग्जीक्यूट करने के लिए, ठीक है। तो अगर मान लो मैं आपको एक एक मेथड को स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा, और ये शायद चैप्टर थोड़ा लंबा होने वाला है, एक डेढ़ घंटा हो सकता है लंबा खिंचा जाए, ठीक है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं tostring method की, जो कि एक अरे को स्ट्रिंग में कन्वर्ट कर देता है, मतलब समझ लो कॉमा सेपरेटेड अरे वैल्यूज़ में वो कन्वर्ट कर देगा, ठीक है। तो मैं एक पैराग्राफ ले लेता हूँ और इस पैराग्राफ पे यहाँ पे लिख देता हूँ कि the to string, ठीक, ऐसे मेथड होती है, method returns okay an array as a comma separated string S T R I N G, ठीक है। ये क्लियर है, ठीक। टू स्ट्रिंग क्या करेगा, अरे के अंदर जो भी चीज़ें होती हैं उसको as a comma separated string में चेंज कर देता है, ठीक। अब पी ले लेते हैं हमारा, अब यहाँ पे एक आईडी ले लेता हूँ, इसको कर देता हूँ शरद। ओके, अब नीचे आ जाओ, अपनी स्क्रिप्टिंग पार्ट पे आ जाओ। ओके, अब यहाँ पर हम फिर से कॉन्स्ट लेते हैं इस बार, ठीक है। हम लेट वार हम नहीं लेंगे इस बार, हम लेते हैं कॉन्स्ट। यहाँ मैं एक ग्रुप दे देता हूँ, ग्रुप ऑफ फ्रूट्स दे देता हूँ, ठीक। फ्रूट्स इज इक्वल टू अपना एरे ले लेते हैं। तो एरे हम कैसे देंगे, लिस्ट वाले टैग में स्क्वायर ब्रेसेस में पहले दे देता हूँ बनाना, आ, दूसरा दे देता हूँ यहाँ पे ऑरेंज, और एक और दे देता हूँ यहाँ पे एप्पल, और चार कर देते हैं यार, मज़ा नहीं आता एक में, है ना, तीन में। मैंगो चार मैंने दे दिए, मैं इसको डिक्लेयर कर देता हूँ, ठीक है। मैंने एक वेरिएबल बनाया फ्रूट्स, उसके अंदर मैंने चार वैल्यू दे दी। अब मुझको इसको प्रिंट करना है तो मैं क्या करूँगा, simple document get element by ID और उसके अंदर शरद के अंदर प्रिंट कर दो। Okay, inner H T M L is equal to, मैं यहाँ क्या करूँ, फ्रूट्स, फ्रूट्स लूँगा और मुझको क्या यूज़ करना है मेथड टू स्ट्रिंग, तो मैं यहाँ लिख दूंगा टू स्ट्रिंग और बीच में पैरामीटर यहाँ ब्लैंक रहने दूंगा, फंक्शनाइज कर दूंगा और इसको एग्जीक्यूट करेंगे। तो जब एग्जीक्यूट करेंगे तो ये क्या होगा, लिस्ट में नहीं आएगा, ये क्या होगा, banana comma orange comma apple comma mango, क्योंकि हमने क्या किया, फ्रूट्स के अंदर जो एरेज था इसको हमने स्ट्रिंग में चेंज कर दिया, ठीक है। देख लेते हैं, देखो कॉमा सेपरेटेड स्ट्रिंग आ गया आपके पास में, ठीक है। तो ऐसे आप कोई भी एरे के अंदर से कोई भी वैल्यू को एक्सेस कर सकते हो, स्ट्रिंग में एक्सेस करना चाहते हो तो ऐसे आप एक्सेस कर सकते हो होल एरे को, ठीक, बहुत सिंपल है। इसी में एक ज्वाइन स्टेटमेंट होता है, मतलब join method होता है, आप समझो। मैं यहाँ लेता हूँ एक पैराग्राफ। हम्म, ये join method क्या करता है बेसिकली, जैसे कि आ, आ, आपको कुछ एलिमेंट को किसी एरे में ज्वाइन करवाना है, ठीक है, या फिर स्ट्रिंग में ज्वाइन कराना है, तो बेसिकली ये कैसे काम करेगा मैं इसका दिखा देता हूँ। मैं एक यहाँ पर पैराग्राफ ले लेता हूँ, पैराग्राफ में लिख देता हूँ the join, ठीक, ऐसे होता है इसका functionize the join method joins array, ठीक, elements elements into a string S T R I N G. आपको लगेगा कि बिल्कुल सेम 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 हो रहा है, बट ऐसा कुछ नहीं होता इसमें, ठीक है। कॉमा की जगह बस हम एक ऑपरेटर ले आएंगे, चाहे आप प्लस दे दो, माइनस दे दो, इक्वल टू दे दो, स्टार दे दो, जैसे हम स्टार से करके देखते हैं, ठीक है। तो आप मतलब कोई भी ऑपरेटर का आप यूज़ कर सकते हो कॉमा की जगह पे सिंपल। तो वहाँ पे हमको जॉइन का यूज़ करना पड़ता है, स्ट्रिंग अपना काम करेगी, जॉइन अपना काम करेगा। तो मैं यहाँ पे सेम कंस्ट लेता हूँ, तो एक काम करता हूँ, इसको पूरा कॉपी कर लेता हूँ, पेस्ट। ओके सॉरी, मुझे एक पैराग्राफ लेना है, पैराग्राफ में मुझे आईडी लेनी है, आईडी दे देता हूँ शरद वन। नीचे आ जाते हैं, इसको ऊपर कर देते हैं, यहाँ पे ले लेते हैं हमारा स्क्रिप्टिंग पार्ट। कंस्ट करता हूँ, फ्रूट्स हो गया था ये, तो फ्रूट्स वन कर देता हूँ, शरद वन हो गया था तो फ्रूट्स वन भी हो जाएगा। ओके, अब यहाँ पे आ जाओ, document dot get element by I D dot get element by I D, ठीक है। उसके बाद फिर किसके अंदर प्रिंट करना है हमको, शरद वन के अंदर प्रिंट कर दो आप, इनर एच टी एम एल दे दो और इज इक्वल टू किसको चेंज करना है, फ्रूट्स वन को चेंज करना है। फ्रूट्स वन को हमको ज्वाइन करना है, तो मैं यहाँ करूँगा ज्वाइन, उसको फंक्शनाइज कर दूंगा। अब इसके अंदर मुझे देना है ऑपरेटर या जो भी मैं इसके अंदर कॉमा की जगह पे यूज़ करना चाहता हूँ। समझो आप, जैसे मैं दे देता हूँ स्टार, जस्ट सपोज, ठीक, मैं स्टार दे दिया, इसको डिक्लेयर कर दिया। अब मेरे पास कैसी वैल्यू आएगी, banana star, orange star, apple star, mango star, कुछ इस तरह की आएगी। देखो, ठीक है, आप ऐसे भी कर सकते हो, बीच में हाइफन दे सकते हो, आपको जो देना है दे सकते हो बीच में। ये ज्वाइनिंग होती है बेसिकली। स्ट्रिंग का फंक्शन अपना अलग हो गया, ज्वाइन का फंक्शन अपना अलग हो गया, ठीक है। अब इसमें एक चीज़ और आपको बताता हूँ, पॉपिंग एंड पुशिंग, ठीक है। मैं यहाँ पे ये एक्चुअल में पूरा का पूरा इसका खुद का एक अलग से चैप्टर है, बट मैं आपको इतने ईजी तरीके से समझाऊंगा कि पूरा चैप्टर आपको आसानी से क्लियर हो जाएगा, ठीक है। पी मैं एक हेडिंग टैग ले लेता हूँ, यहाँ लिख देता हूँ popping and P U S H I N G, popping and pushing. देखो, जब भी आप किसी एरे के साथ वर्क करते हो, ठीक है, उसके साथ जब भी आप काम करते हो तो एलिमेंट को रिमूव करना या किसी एलिमेंट को जोड़ना बहुत इजी होता है एरे में, क्योंकि मैंने पिछले वीडियो में भी बताया था अरे बेसिकली एक लिस्ट के जैसे काम करता है, एक डेटा टाइप है लिस्ट। लिस्ट डेटा टाइप में आप कुछ भी कर सकते हो, मॉडिफाई कर सकते हो, ऐड कर सकते हो, डिलीट कर सकते हो, रिमूव कर सकते हो, ज्वाइन कर सकते हो दो लिस्ट को एक साथ। तो एरे एक तरह की लिस्ट है, इसलिए आप एरे के अंदर सब कुछ कर सकते हो। तो इसी को, इसी पूरे प्रोसेस को जो हम ऐड कर रहे हैं, रिमूव कर रहे हैं, ठीक है, इन सारे प्रोसेस को कहा जाता है पॉपिंग एंड पुशिंग, ठीक है। बस इसका टर्म एक तरह से अलग होता है। तो मैं यहाँ एक पैराग्राफ बनाता हूँ और लिख देता हूँ पॉपिंग, ठीक, popping items out of an array, ठीक, और जो पुशिंग होता है, pushing items into an array, ठीक। मतलब क्या हो गया, पॉपिंग का मतलब रिमूव, या मैं यहाँ ब्रैकेट में कर देता हूँ रिमूव, ठीक, और पुशिंग का मतलब क्या हो गया, एडिंग। सिंपल है, है ना, बहुत सिंपल है। इसको कॉम्प्लिकेटेड बना दिए हैं, बेसिकली ये है नहीं कॉम्प्लिकेटेड उतना, ठीक है। अब यहाँ पे देख लेते हैं जावास्क्रिप्ट और array, A R R A Y array, और पॉपिंग को ऐसे लिखा जाता है कुछ। ये आपने बहुत जगह पढ़ा है, मैंने एस टी एम में भी पढ़ाया हुआ है इसको अलग से, है ना।
तो ये जो पॉप मेथड है ये क्या करेगा बेसिकली, ये क्या करेगा, रिमूव कर देगा किसको, last element of the array. ये आपने देखा था, ठीक है। मैं यहाँ पे एक दे देता हूँ पैराग्राफ, द पॉप मेथड. हम्म, ये एच टी एम एल में मैंने अच्छे से बताया, अगर आप नहीं पढ़े होगे एच टी एम एल तो आप एक बार चले जाना पीछे और एच टी एम एल का पूरा सीरीज़ देख लेना, आपको क्लियर हो जाएगा। मैंने JavaScript में भी शायद स्टार्टिंग में बताया है इसके बारे में, ठीक है, मुझको जहाँ तक याद है, अगर मैंने नहीं बताया तो मैं यहाँ पर तो क्लियर कर ही रहा हूँ इसको। पॉप मेथड क्या करता है, रिमूव्स द लास्ट एलिमेंट, ठीक, the last element from an array. तो ये आपका नोट हो गया। अब आ जाऊँ नीचे, अब इस पे हम दो चीज़ें ले लेते हैं, मतलब दो आईडी लेते हैं, ठीक है। एक पैराग्राफ लेता हूँ, इस पे मैं दे देता हूँ शरद टू, शरद वन ले चुका हूँ क्योंकि मैं, और एक और ले लेता हूँ और इसके अंदर मैं कर देता हूँ शरद थ्री। मैंने दो लिया, अब मैं यहाँ स्क्रिप्ट ले लेता हूँ, ठीक। और जो मेरा कंस था सेम बिल्कुल एज इट इज़ में कॉपी कर लेता हूँ, बस यहाँ पे इसको कर देता हूँ शरद थ्री, फ्रूट्स थ्री, ठीक है, ताकि मेरी सीरीज़ जो है वो चलती रहे वैसे ही, शरद थ्री तो फ्रूट थ्री वैसे ही। अब यहाँ पे इसको प्रिंट कर लेते हैं, document dot get element by ID, किसके अंदर, पहला वाला किसके अंदर प्रिंट करें, पहला वाला अपन शरद टू के अंदर प्रिंट कर लेते हैं, dot inner H T M L अब इज इक्वल टू सिंपल यहाँ मैं कर देता हूँ फ्रूट्स, फ्रूट्स टू, ठीक, शरद टू के अंदर फ्रूट्स टू हो गया। अब फिर डॉक्यूमेंट, या फिर एक काम करते हैं, यहाँ पे डॉक्यूमेंट ना करके अब इसको पहले रिमूव करते हैं। मैं आपको रिमूव दिखाता हूँ। फ्रूट्स थ्री, फ्रूट्स टू, अच्छा फ्रूट्स थ्री था ना, सॉरी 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 सॉरी, यही मैंने फ्रूट्स थ्री, ओके। अब फॉर फ्रूट्स थ्री में मैं क्या करूँगा, लास्ट को हटाता हूँ, तो मैंने यहाँ कर दिया पॉप। मैं यहाँ देखो कोई अंदर में इंडेक्सिंग नहीं दे रहा हूँ। अगर मैं इंडेक्सिंग देना होता और मैं लास्ट वाला हटाता तो मैं क्या करता, यहाँ पे ज़ीरो वन टू थ्री देता यहाँ पे, क्योंकि मैंगो लास्ट में थ्री है इंडेक्सिंग के हिसाब से। लेकिन मैंने इंडेक्सिंग नहीं दिया, मैंने सीधे पॉप लिख दिया है। अब पॉप बाय डिफ़ॉल्ट अपना जो वर्क है वो अपना वर्क कर लेगा, ठीक है। अब यहाँ फिर से हम कर देते हैं document dot get element by ID, और ये वाले को आप प्रिंट कर दो शरद थ्री में, ताकि मैं सब लोगों को समझा पाऊँ कि हम किस चीज़ की बात कर रहे हैं। इज़ इक्वल टू, अब मुझको यहाँ कुछ नहीं करना है, मैंने पॉप तो हटा दिया, तो अब मैं यहाँ सीधे कर देता हूँ फ्रूट्स थ्री, डिक्लेयर कर देते हैं इसको। क्या होगा अब, देखो मैंने दो अलग अलग आपको वैल्यू ली है। पहली वाली वैल्यू बाय डिफ़ॉल्ट हो गई, ठीक, फ्रूट्स थ्री में जो जो वैल्यू है बनाना, ऑरेंज, एप्पल, मैंगो, ये एज इट इज़ आ गया। और जैसे ही मैंने उसको पॉप किया, मैंने वेरिएबल डिफाइन किया कंस्ट पे, उसके बाद जैसे ही मैंने पॉप किया लास्ट वाली वैल्यू हट जाएगी और बनाना, ऑरेंज और एप्पल मेरे पास शो हो जाएगा। देखो ये पहली वैल्यू थी, पॉप करने के बाद ये वाली वैल्यू बची, लास्ट वाली वैल्यू हट गई। ठीक है, तो अरेज के अंदर से कैसे आपको रिमूव करना है, पॉप मेथड के थ्रू। इजी है, बहुत इजी है, इंडेक्सिंग के थ्रू भी आप कर सकते हो, है ना। अब यही सेम आपका पुशिंग मेथड हो गया, जस्ट इसका अपोजिट। तो मैं यहाँ फिर से एक पैराग्राफ ले लेता हूँ, यहाँ लिख देता हूँ द पुश, पुश हो गया ना, the push. The push method क्या करेगा, अपेंड्स करेगा a new element, element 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 to to an array. ठीक है, यहाँ पर भी हम ले लेते हैं एक पैराग्राफ और आईडी दे देते हैं, आईडी दे देते हैं इस बार शरद फोर। ठीक है, मैं इस बार सिंपल ले रहा हूँ, मैं दो वैल्यू नहीं ले रहा, एक ही एक ही जैसा आपको दिखा रहा हूँ कि हम कैसे इस पर चेंज कर सकते हैं। ठीक, अब यहाँ पे क्या करता हूँ, स्क्रिप्ट ले लेता हूँ। ओके, इस स्क्रिप्ट में कंस्ट ले लेता हूँ। तो अब यहाँ पे हो गया शरद फोर, तो इसको कर दो फ्रूट फोर। देखो चार वैल्यू है बाय डिफ़ॉल्ट इसके अंदर। ठीक है, अब मैं क्या करूँगा, अपेंड करूँगा। तो उसके लिए मुझे क्या करना है, सिंपल मैं फ्रूट्स लूँगा, कौन सा, फ्रूट्स फोर, फ्रूट्स फोर डॉट करूँगा यहाँ पे, और यहाँ पे लिखूँगा पुश। ये देखो आ गया पुश। अब इसके अंदर मुझको कौन सा पैरामीटर पास करना है, एक नया कोई फ्रूट पास कर दो, बनाना, ऑरेंज, एप्पल, मैंगो, यहाँ पे कर दो कीवी। ठीक, डिक्लेयर कर दो इसको। अब मुझको इसको प्रिंट करना है, तो मैं simple document dot get element by ID किसके अंदर प्रिंट करना है, तो हमको शरद फोर के अंदर प्रिंट करना है, और dot inner H T M L is equal to मेरे पास क्या आ गया, फ्रूट्स फोर। बस डिक्लेयर कर दो। अब आपके पास क्या आ जाएगा आउटपुट, चार की जगह पांच लेंथ आ जाएगी, बनाना, ऑरेंज, एप्पल, मैंगो और कीवी। कीवी भी ऐड हो गया आपके पास, देखो, है ना, बहुत इजी मेथड है। ठीक है, जैसे हम अरेज के अलावा हम ऐड रिमूव करते हैं, बस इसमें आपको पुश और पॉप का यूज़ करना है एडिंग या अलग-अलग चेंज करने के लिए।
ठीक है, अब इसमें एक चीज़ और होती है जिसको हम कहते हैं शिफ्टिंग। तो मैं आ जाता हूँ यहाँ नीचे, यहाँ पर कर देता हूँ एक हेडिंग टैग, यहाँ पर लिख देता हूँ शिफ्टिंग एलिमेंट्स। शिफ्टिंग का मतलब तो आप समझ गए, शिफ्ट करना है ना। अगर आपको शिफ्ट करना है तो आप कैसे शिफ्ट करोगे। अब इस शिफ्टिंग का भी तरीका अलग-अलग है। तो मैं यहाँ पर एक पैराग्राफ लेता हूँ, ठीक, इसको और अच्छे से डिफाइन कर देते हैं। अब पैराग्राफ में मैं लिखता हूँ द शिफ्ट मेथड, इसको फंक्शनाइज करो, ओके, इसको आप बेस्ट प्रैक्टिस में ले आना, ऐसे लिखना, ठीक है। It basically removes the first element, ठीक, first element of an array and shifts the other elements, uh, other elements to the left. Uh, S I S H I shift, इसको मैं कर देता हूँ वर्ड वेब। देखो ये आपका बन गया एक, अम, नोट्स। अब नीचे आ जाओ, अब एक पैराग्राफ ले लेते हैं और पैराग्राफ में हम आईडी ले लेते हैं, इसको कर देते हैं शरद फाइव, ठीक है। मैं फिर से ऊपर नीचे नहीं दिखा रहा हूँ, मैं आपको शिफ्टिंग दिखा रहा हूँ सीधे, ठीक। तो आपको क्या करना है, फिर से स्क्रिप्ट लेनी है, स्क्रिप्ट लेके यहाँ पर सेम फ्रूट्स ले लो और इसको कर दो फाइव। हम्म, चलो नीचे आ जाओ। अब यहाँ पर आपको शिफ्टिंग करनी है। शिफ्टिंग कैसे करनी है? शिफ्टिंग ये करनी है कि मैं खिसकाऊंगा, मतलब जैसे मैं बनाना को खिसका दूंगा, बनाना को हटा दूंगा, तो जितनी चीज़ें बचेंगी मेरे पास वो बचेगा ऑरेंज, एप्पल और मैंगो। तो शिफ्टिंग क्या होती है ना, बेसिकली शिफ्ट करता है ये, लेकिन इंडेक्सिंग इसकी चेंज नहीं होती है, ठीक है। इस चीज़ का आप ध्यान रखना। तो मैं देखो इसको करके दिखाता हूँ। फ्रूट्स फाइव है हमारा, डॉट इस पर कर दो शिफ्ट, कोई पैरामीटर आपको पास नहीं करना है। नीचे आ जाओ, फिर document dot get element by ID, किसके अंदर, Sharad five dot inner H T M L is equal to fruits five, ठीक, सिंपल। क्या हो जाएगा, बनाना हट जाएगा। देखो ऑरेंज एप्पल मैंगो, ये हमारी लिस्ट के अंदर ऑरेंज एप्पल मैंगो बनाना जो है वो स्किप हो गया, हट गया, शिफ्ट हो गया, ठीक है। फर्स्ट एलिमेंट को ये शिफ्ट कर देता है और shift the other element to the left, ठीक है। अब मान लो कि आ, आपको क्या करना है, बेसिकली दिखाना है कि जो एलिमेंट है वो शिफ्ट कैसे हुआ है। अगर मान लो आप वो करना चाहते हो, जैसे आपने यहाँ पे सिंपल दे दिया कि शिफ्ट हो जा, तो शिफ्ट होने पे क्या हो गया, ये जो है ये हट गया है ना। लेकिन मान लो आप इसको शो करना चाहते हो अभी शिफ्टिंग एलिमेंट को, इस एलिमेंट को, जैसे बनाना, वेयर is बनाना, बनाना गया तो गया कहाँ, बनाना तो है ही नहीं हमारे पास में, है ना। तो मैं यहाँ क्या करूँगा, यहाँ पर, यहाँ पर मैं यहाँ पर केवल ये लगा दूंगा कि भाई शिफ्ट है, मतलब मैंने तो यहाँ केवल फ्रूट को प्रिंट कर दिया, तो मैं फ्रूट को प्रिंट नहीं करना चाहता ना, मैं ये चाहता हूँ कि जो बनाना है वो प्रिंट हो जाए। तो मुझको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पर भी मुझको शिफ्ट लगाना पड़ जाएगा। जैसे मैंने यहाँ पे दिया ना फ्रूट शिफ्ट, ठीक है, ये मैंने सिंपल दिया। देखो मैं इसको यहीं पर करता हूँ, जैसे इसमें बनाना तो नहीं आया, बनाना को हम ऊपर ले आते हैं, ठीक है। तो मैं इस पर दो आईडी ले लेता हूँ, एक शरद फाइव हो गया, यहाँ पर ले लेता हूँ पैराग्राफ, और यहाँ पर ले लेता हूँ आईडी, और इसको कर देता हूँ शरद सिक्स, ठीक है। क्योंकि कई बार हमको जो शिफ्टेड वैल्यू है, शिफ्टेड वैल्यू को भी यूज़ करना पड़ता है, तो मुझे शिफ्टेड वैल्यू तो चाहिए ना, मैं कहाँ से लेके आऊँ शिफ्टेड वैल्यू। तो शरद फाइव तो ये हो गया। तो एक काम करते हैं, ठीक है, इसको ऐसे ही रहने देते हैं, और शरद फाइव, और मैं क्या करता हूँ यहाँ पर इसको कर देता हूँ फ्रूट्स डॉट शिफ्ट, क्योंकि मुझे क्या करना है, शिफ्टेड वैल्यू को शो करना है, ठीक है। तो पहले तो मैं यहाँ आता हूँ, यहाँ आता हूँ पहले यहाँ पर करता हूँ document dot get element by ID, यहाँ पर कर देता हूँ शरद फाइव, ठीक, और dot inner H T M L और इज इक्वल टू इसको कर देते हैं ये, ठीक। अब यहाँ पे आ जाओ नीचे, अब document dot get element by ID, इसको आप कर दो सिक्स, और यहाँ पर मैं क्या करता हूँ, शिफ्ट ना करके इसको केवल फ्रूट्स करता हूँ, फ्रूट फाइव, ठीक है। देखो दो अलग अलग वैल्यू अपन ने ली है। अब एक बार देखो, देखो क्या हुआ, जो शिफ्टेड वाली वैल्यू थी अगर आपको इसको यूज़ करना है तो आप प्रिंट पे, मतलब जो आप आउटपुट लोगे वहाँ पे आप जो शिफ्ट हुआ है उस पे, उस वैल्यू को यहाँ पर डिफाइन कर लो। तो बनाना जो है, क्योंकि इसके अंदर शिफ्ट हुआ है तो बनाना ये एक्सेस कर लेगा और बाकी जो वैल्यू बचती है बाकी वैल्यू को आप नॉर्मल फ्रूट के थ्रू एक्सेस कर सकते हो। पहले हम उसको कटिंग कर रहे थे, ध्यान है, हमने सीधे कटिंग करी और कटिंग करने के बाद पे देखो जैसे मैं काम करता हूँ, इसको यार कॉपी कर लें क्या, आ, ठीक है, वैसे इसमें आप समझ जाओगे। ये नीचे वाली वैल्यू वही है जिसको हमने कटिंग किया था यहाँ पे, ठीक है। ये वैल्यू हमारे पास सीधे सीधे शो हो गई और एक वैल्यू को फिर मैंने शो कर दिया, मैंने उसको काटा और काट के पहले मैंने शो नहीं किया था, मैंने इसीलिए ये नहीं दिया था वहाँ पे, है ना। इस बार मैं क्या कर रहा हूँ, जो वैल्यू मैंने काटी है उस वैल्यू को भी मैंने यहाँ पे शो ऑफ कर दिया बस। तो बनाना को आप जब एक्सेस करोगे तो प्रिंटिंग के थ्रू एक्सेस कर लेना, उसको किसी पैराग्राफ या किसी वेरिएबल में सेव करवा लेना, ठीक है। इसको आप वेरिएबल में भी सेव करवा सकते हो, उसको यूज़ कर सकते हो बनाना को एज अ कटिंग, और अदरवाइज़ आप नॉर्मली भी कर सकते हो, दोनों में आपको कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो ये हो गया। अब इसी में एक मेथड होती है अनशिफ्ट, होप ये आपको समझ में आ गया होगा। अब मैं एक और पैराग्राफ ले लेता हूँ और अनशिफ्ट लिखता हूँ। अनशिफ्ट मेथड क्या करता है कि जो पुराना वाला एलिमेंट है उसको समझ लो अंडू कर देता है, ऐसा समझो आप, ठीक है। तो मैं यहाँ लिख देता हूँ द अनशिफ्ट, ऐसे, ठीक है। The unshift method, M E T H O D, T H O D sorry, method adds new elements to the B G I N N I N G beginning of an array. Okay, जो मैं नोट्स आपको लिखा रहा हूँ ना, ये नोट्स आप लोग रट्टा कर लेना, क्योंकि इंटरव्यूज़ में या एग्ज़ाम में ये बहुत काम आने वाला है। ओके, और अब यहाँ पर हम ले लेते हैं एक पैराग्राफ, और मैं क्या करूँगा ना, आपको फिर दोनों ऊपर नीचे दिखाऊंगा, क्योंकि सिंगली में आप समझ नहीं पाओगे, इसलिए मैं ऐसे डबल डबल ही करूँगा, जैसे मैंने सब में किया ना पहले, मैं डबल डबल करता हूँ, उसमें आपको ना अच्छे से चीज़ें क्लियर हो जाएगी। ओके, एक पैराग्राफ ले लेता हूँ, इस पर आईडी ले लेता हूँ, इसको कर देता हूँ इस बार शरद सेवन, और फिर से एक पैराग्राफ ले लेता हूँ और आईडी इसको मैं कर दो शरद एट, और फ्रूट को इस बार एट ले लेंगे, ठीक। अब ये कंस्ट हो गया, नहीं अभी हम ले लेंगे स्क्रिप्ट कंस्ट, इसको कर दो शर फ्रूट्स एट, ओके, अब यहाँ पर हमने बोला अनशिफ्ट की बात, तो सबसे पहले तो हम सिंपल सिंपल जो प्रिंट कर देते हैं, हमारा जो document dot get element by I D है, किसको प्रिंट कर दूं, शरद सेवन में, है ना, dot inner S T M L is equal to fruits eight, बस एज it is पहला वाला। अब मैं इसको अनशिफ्ट करता हूँ, किसको करूँ, फ्रूट्स एट को अनशिफ्ट कर देता हूँ। ये देखो अनशिफ्ट आ गया। पैरामीटर में मैं यहाँ पे अनशिफ्ट में दे देता हूँ, मान लो लेमन दे देता हूँ, ठीक है। मैं ब्लैंक नहीं छोड़ रहा हूँ, मैं फंक्शनाइज कर रहा हूँ, पैरामीटर पे लेमन दे रहा हूँ ताकि एक नई वैल्यू, नया स्ट्रिंग वहाँ पे आ जाए। अब मैं इसको प्रिंट कर देता हूँ, document dot get element by I D, किसके अंदर कर दूँ, शरद एट के अंदर, dot inner S T M L, okay, is equal to is equal to, अब मुझको सिंपल यहाँ पे फ्रूट्स दे देना है, क्योंकि मैं मुझको जो करना है मैं वो कर चुका हूँ, है ना। मैंने इस वाले फंक्शन बना के मैंने यहाँ पर पूरा उसको एग्जीक्यूट कर लिया, मैं अनशिफ्ट कर दिया, उसके अंदर मैंने लेमन दे दिया। अब ये मुझे क्या आउटपुट देगा, जैसे मैंने बताया शिफ्टिंग क्या करती है, पहला वाला एलिमेंट रिमूव कर देती है, समझो आप। अब ये क्या करेगा, अनशिफ्ट। अनशिफ्ट मतलब यहाँ पर जाके एक ऐड हो जाएगा, मतलब बनाना, ऑरेंज, एप्पल, मैंगो के पहले, इसके पहले लेमन ऐड हो जाएगा। तो ये क्या हो जाएगा, lemon, banana, orange, apple, mango. देखो देखो लेमन आ गया पहले, और ये पहला वाला स्ट्रिंग था हमारा। पहले वाले एरे में चार वैल्यू थी और जो नया हमने अनशिफ्ट किया उस पर हमने पांच वैल्यू लगाई, ठीक है। तो ये भी इजी है, कोई प्रॉब्लम नहीं है इसमें, ठीक है। ये आपको क्लियर हो गया होगा, बहुत इजी है ये भी। अब बात करते हैं एलिमेंट को चेंज करने की, ठीक है, क्योंकि आपको पता है कि एलिमेंट जो होता है, कोई भी एरे का एलिमेंट, उसको हम कैसे एक्सेस करते हैं, हमने देखा था पिछले वाले चैप्टर पे, उसको हम एक्सेस करते हैं इंडेक्सिंग से, है ना। जैसे कि आ, पहला वाला आपको यूज़ करना है, पहला वाला ये यूज़ करना है मान लो आपको, तो आप क्या करोगे, इंडेक्सिंग इसकी ज़ीरो है तो इसको ज़ीरो से एक्सेस करोगे, इसको वन से करोगे, इसको टू से करोगे, इसको थ्री से करोगे। वैसे ही अगर आपको नेगेटिव में जाना है तो नेगेटिव से लास्ट वाला आपको चाहिए तो कैसे एक्सेस करोगे, माइनस वन, ये मैंने बताया हुआ है, minus one, minus two, minus three, minus four, आप ऐसे एक्सेस कर सकते हो, है ना। तो दोनों तरीके हैं आपके पास, दोनों तरीके में आप जैसे एक्सेस करना चाहते हो आप वैसे एक्सेस कर लो, दोनों में कोई प्रॉब्लम नहीं। ये मैंने इसलिए आपको बताया क्योंकि मैं अब आपको बताने वाला हूँ लेंथ के बारे में, क्योंकि मैंने इंडेक्सिंग आपको बता दी थी, है ना, इंडेक्सिंग में कैसे करते हैं। अब आ जाते हैं लेंथ पे। यहाँ मैं एक हेडिंग टैग ले लेता हूँ, मैंने हेड ले लिया, एच टू लेना है, H two, okay. यहाँ पर मैं दे देता हूँ Java, JavaScript array length, okay. ये तो बहुत सिंपल है, अरे की लेंथ जो होती है ये तो बहुत सिंपल है, है ना। लेकिन इस पे वर्किंग कैसे की जाती है एक बार वो भी देख लेते हैं, ठीक है। क्या होता है, जब भी आप किसी चीज़ को अपेंड करोगे तो या तो आप इंडेक्सिंग के थ्रू उसको एक्सेस करके अपेंड करो या फिर लेंथ के थ्रू करो। लेंथ जो होती है ना सबसे ईजी होती है, इंडेक्सिंग और भी ईजी है, बट लेंथ जो है JavaScript में थोड़ी सी ईजी होती है। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर आपका एक नोट कर देता हूँ, द लेंथ, ठीक, property, the length property provides an easy way to append new element, E L E M E N T, element to an array without uh, using the push method। ठीक, बेस्ट पुश मेथड आपने देखा ही हुआ है कैसे करते हैं। पुश मेथड में भी हम ऐड करते हैं, लेकिन आप एक और तरीके से लेंथ के थ्रू भी ऐड कर सकते हो। कैसे ऐड करोगे, अब यहाँ पे ले आओ एक पैराग्राफ, ठीक, इसको दे दो आईडी, कौन सी आईडी, शरद नाइन दे दो, शरद नाइन। अब आ जाओ नीचे, एक और पैराग्राफ ले लो, मैं दोनों दिखा देता हूँ आपको। आईडी यहाँ पे ले लो शरद टेन। अब इस बार क्या करेंगे, फ्रूट्स को भी हम टेन बना देते हैं, स्क्रिप्ट कर लो और कंस्ट ले लो और इस पर फ्रूट्स को टेन बना देते हैं, टेन लास्ट। अब यहाँ पे मैं क्या करूँ, मैंने कंस्ट ले लिया। अब मैं सिंपल इसको पहले तो प्रिंट कर देता हूँ, document dot get element by ID, उसके बाद किसके अंदर, तो Sharad Sharad nine dot inner H T M L is equal to fruits, ये हो गया टेन, डिक्लेयर। अब मैं इसको क्या करूँगा, लेंथ के थ्रू एक नया, जैसे मैंने कीवी ऐड किया था, लेमन ऐड किया था ना, वैसे ही मैं कीवी को ऐड करता हूँ। तो इस बार जैसे पॉप लास्ट वाला रिमूव करता है, है ना, वैसे ही हम क्या करेंगे, इस पर ऐड करेंगे, लास्ट में हम ऐड करेंगे, ठीक है, हम पहले ऐड नहीं करेंगे, लास्ट में ऐड करेंगे। तो मैं यहाँ किस पे दे दूँ, किस पे ऐड करना है मुझको, मुझको फ्रूट टेन में करना है, फ्रूट टेन, ओके। अब फ्रूट टेन के अंदर मुझे पहले लेंथ के हिसाब से, मतलब फ्रूट की जो लेंथ है, लास्ट लेंथ है, उसके इज इक्वल टू मुझको जो स्ट्रिंग मुझको वहाँ इनपुट देनी है वो मैं इनपुट दूंगा। तो मैं क्या करूँगा, इसको लिस्टिंग के थ्रू करूँगा, स्क्वायर ब्रेसेस लूँगा, यहाँ पे दूंगा फ्रूट्स, फ्रूट्स टेन, फ्रूट्स टेन की जो लेंथ है, ओके, अब इज इक्वल टू यहाँ पे क्या करो, इज इक्वल टू आप दे दो यहाँ पे कीवी, इसको डिक्लेयर कर दो, ठीक है। अब कुछ नहीं, आपका काम हो गया। डी ओ ये स्टार्टिंग में इसने कुछ ले लिया है, बच गया, ओके। अब यहाँ पे ले लो document dot get element by I D, इसको किसके अंदर डाल दें, शरद टेन के अंदर डाल देते हैं। Dot inner H T M L is equal to fruits ten, declare. अब देखो लास्ट में कीवी ऐड हो जाएगा, ये देखो लास्ट में कीवी ऐड हो गया, ठीक है। मतलब एक चीज़ करने के आप देखो जावा स्क्रिप्ट के पास कितने सारे तरीके हैं। यही सेम चीज़ हम पाइथन में भी करते हैं, है ना, लेकिन कितने तरीके हैं देखो जावा स्क्रिप्ट के पास इसको ऐड करने के। या किसी पहले स्क्रिप्टिंग का यूज़ केवल क्लाइंट एंड पे होता था, क्लाइंट पे क्लिक इवेंट पे या क्लाइंट को फैसिलिटी देने के लिए, लेकिन जावा स्क्रिप्ट कितनी वास्ट हो चुकी है, कितनी चीज़ें आप कर सकते हो जावा स्क्रिप्ट में, ठीक है। एक चीज़ का ध्यान रखना आप हमेशा, आपको जब आप थ्योरी पढ़ोगे ना जावा स्क्रिप्ट की, वहाँ पर आपको एक बात बताई जाएगी जिसको कहेंगे जावा स्क्रिप्ट के एरे को डिलीट करना, ठीक है। इसका जो फंक्शन होता है, मैं आपको इसको अनऑफिशियली बता रहा हूँ, ओके। आ, आ, मैं एक कमेंट दे देता हूँ, यहाँ पर देता हूँ JavaScript array डिलीट, ठीक है। ये बेसिकली क्या होता है ना, ऐसा फंक्शन होता है एरे को डिलीट करने के लिए, लेकिन जब आपको कभी भी ये एरे का डिलीट फंक्शन दिखता है ना, तो ये मेरी रिकमेंडेशन है कि इसको छोड़ देना, आप कभी भी डिलीट फंक्शन का यूज़ मत करना एरे के लिए, किसी भी एरे के लिए। उसकी जगह पे अगर आपको उसके अंदर का डेटा को क्लीन करना है, हटाना है ना, तो आप या तो पॉप का यूज़ करना या शिफ्ट का यूज़ करना। मैं यहाँ पर लिख भी देता हूँ, डोंट यूज़ दिस मेथड. ये मैं आपको आगे बताऊंगा मैं क्यों ऐसा बोल रहा हूँ, मैं फुल्ली रिकमेंड कर रहा हूँ कि इसको यूज़ मत करना, प्रॉब्लम हो जाती है बहुत ज़्यादा, ठीक है। इंस्टेड यूज़ पॉप, ये मैंने आपको बताया अभी, एंड या सॉरी और शिफ्ट, बिल्कुल यूज़ मत करना, ठीक है। ऑपरेटर होता है डिलीट का एक इसमें है, लेकिन क्या होता है ना, ये समझ लो एक्चुअली अनडिफाइंड होता है ये, ठीक है। ये जो डिलीट वाला फंक्शन है ना, ये अनडिफाइंड फंक्शन है, कोई ना कोई लूप पोल होल छोड़ देता है और हैकिंग के लिए प्योर चांसेस हो जाते हैं वहाँ पे। क्योंकि क्या है, जैसे मैंने आपको बताया कि JavaScript हर चीज़ों की कोई ऑब्जेक्ट नहीं होता, लेकिन अगर आप मेथड और इसकी कोई भी ऑपरेटर्स का यूज़ कर रहे हो तो मेथड यूज़ करोगे या कुछ भी करोगे ना, तो ये उसको एज अ ऑब्जेक्ट ट्रीट करता है। तो क्या हो गया, डिलीट भी एक ऑब्जेक्ट हो गया। अब डिलीट ने अपना काम कर दिया, लेकिन जो जगह बची, आप समझो जगह बची, वो क्या हो गया, एक होल हो गया। उस होल को फुलफिल करने के लिए कोई तरीका नहीं है, ठीक है। मतलब फंक्शन वहाँ पे पड़ा हुआ है, उसने वहाँ पे हटा दिया, लेकिन वहाँ पे उसने एक लूप होल दे दी, वहाँ से कोई भी हैकर ईजिली एक्सेस कर सकता है आपका डेटाबेस। इसीलिए मैं रिकमेंड कर रहा हूँ डिलीट का यूज़ मत करना, पॉप का यूज़ कर लो, शिफ्ट का यूज़ कर लो उन दोनों की जगह पे, ठीक है। ये मुझको एकदम से याद आया अभी, तो मैं सोचा आपको बता देता हूँ, ठीक है। अब हमने ये पढ़ लिया पुश, ओके, हमने मैक्सिमम, ओके। अब मैं आपको बताता हूँ कॉन्कैटिनेशन। एक एच टू बनाते हैं और यहाँ पे लिखता हूँ मर्जिंग, मतलब कॉन्कैटिनेशन, ठीक है। <laughs> नॉर्मल लैंग्वेज में वही बोलते हैं। आ, इसको मैं मर्जिंग और कॉन्कैटिनेशन, ठीक है, कॉन्कैटिनेशन, कॉन्कैट, यहाँ पर ना ई होता है कॉन्कैटिनेशन पे, ठीक है। अब यहाँ पे कर दो एरे, बस। इसको कैसे आपको करना है कॉन्कैटिनेट वो भी देख लेते हैं। मैंने डेफिनेशन वाले पार्ट में बताया हुआ है, बट मैं एक बार आपको इसका स्पेसिफिक मेथड बता देता हूँ कि कैसे करते हैं। कॉन्कैटिनेट के लिए कॉन्कैट का एक ऑप्शन होता है, उसके थ्रू किया जाता है, ठीक है। जैसे दो एरे को आपको जोड़ना है मान लो, तो आप कैसे जोड़ोगे, तो हम यहाँ पे एक पैराग्राफ लेते हैं और यहाँ पे लिख देता हूँ द कॉन्कैट, ये मेथड होती है, okay. The concat method merge arrays. देखो मैंने एस लिखा है ना, एरेज प्लूरल लिखा है क्योंकि दो या तीन एरे आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हो। मैं एक पैराग्राफ ले लेता हूँ और इस पे हमारी आईडी दे देता हूँ शरद इलेवन, इलेवन, इलेवन ही है ना, हाँ टेन हमने यूज़ कर लिया था। शरद इलेवन पे आ जाओ, यहाँ पे स्क्रिप्टिंग ले लो और स्क्रिप्ट पे मैं इस बार लेता हूँ, सेम नहीं लूँगा, दूसरा कुछ एग्जांपल ले लेता हूँ। मैं यहाँ पे मान लो आ, आ, ऐसे ले लेता हूँ माई गर्ल्स, ठीक, कुछ नया ट्राई करते हैं। इस पे मैं दो वैल्यू पास कर देता हूँ, ठीक है। एक वैल्यू मैं पास कर देता हूँ मान लो आ, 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 हर्षा, ठीक है, और एक वैल्यू दो पास कर देता हूँ मैं, मैं यहाँ कर देता हूँ, कोई भी नाम बताओ यार एक अच्छा सा, एलिस कर देता हूँ, कुछ भी एक हिंदी इंग्लिश टाइप का नाम ले लेते हैं ना, कुछ भी ले लेते हैं, ठीक है। और एक और ले लेता हूँ यहाँ पे मैं, कंफर्म नहीं, कंफर्म नहीं, कॉन्स्ट, ओके, यहाँ कर देता हूँ माई बॉयज़। मुझे इसको ना वो करना था, मतलब माई चिल्ड्रन वाला बनाना था, तो थोड़ा सा अच्छा लगता। ओके कोई बात नहीं, यहाँ पर मैं कर देता हूँ चलो शरद, ठीक है। और यहाँ पे मैं कर देता हूँ कोई भी नाम ले लो, इंग्लिश वाला नाम ले लेते हैं यार, जॉन ले लेता हूँ, जी ओ एच एन। ये तो हमेशा से इंग्लिश नाम होता ही आया है, है ना। और तीन मुझको जोड़ना है ना, तो मैं एक काम करता हूँ और एक और एग्जांपल ले लेता हूँ। जॉन ले लो, यहाँ पर ले लो आ, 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 संजय, ठीक है, ऐसे कर लो। अब देखो मैं क्या करता हूँ कि आ, एक और लेता हूँ कॉन्स्ट, यहाँ पे चिल्ड्रन कर देता हूँ क्योंकि चिल्ड्रन मेरे दिमाग में आया है, तो मैं कर देता हूँ C H I L D R E N, ठीक है। और इसके अंदर मैं बोल देता हूँ कि माई गर्ल्स, माई गर्ल्स को कॉन्केट कॉन्केट कर दो, कॉन्केट कर दो किसके अंदर, माय माय बॉयज़, ठीक है। ये क्या होगा कि आ, पहले गर्ल्स मतलब हर्षा के बाद एलिस, एलिस के बाद शरद, शरद के बाद ये जो जॉन है, जॉन के बाद संजय, दो आपस में अलग-अलग वैल्यू को ये जोड़ देगा, ठीक है। तो मैं क्या करूँगा, document dot dot get element by ID और इसको कर देता हूँ Sharad eleven dot inner H T M L और इज इक्वल टू मैं कर देता हूँ माय चिल्ड्रन, ठीक। मैंने जो इस वेरिएबल पे जो सेव करवाया है मैंने वो वेरिएबल, बस मैं इसको डिक्लेयर कर देता हूँ, तो मेरे पास चार पांच वैल्यू आ जाएगी। ये ये देखो आ गई। हर्षा और एलिस था हमारा माई गर्ल्स में, शरद जॉन संजय था माई बॉयज़ में। इसको मैंने माई चिल्ड्रन पे सेव करवा दिया और मैंने कॉन्कैट का यूज़ किया है, माई गर्ल्स में माई बॉयज़ को जोड़ दिया, इसीलिए माई गर्ल्स फर्स्ट पे आया। अगर मैं माई बॉयज़ पे माई गर्ल्स को जोड़ता तो पहले ये रिटर्न होता, फिर ये रिटर्न होता, ठीक है। ऊपर नीचे आप अपने हिसाब से कर सकते हो इसको, इजी है, ठीक है। ये सिंपल कॉन्कैट है, लेकिन लेकिन इसमें एक चीज़ का ध्यान रखना कि आ, जैसे कि एक तरह की आपके पास मान लो दो वैल्यू हो गई, ठीक है, या फिर आप समझो कि कोई एग्जिस्टिंग आपके पास है ऑलरेडी, ठीक है, तो ये क्या करेगा कि उसको एज अ नया इंडेक्सिंग या एज अ नया लेंथ के रूप में लेगा। ये उसको ओवरराइट, जैसे अपन बोलते हैं ना ओवरराइट वाला सिस्टम, ये ओवरराइट वाला सिस्टम उसमें नहीं करता है, ठीक है। मतलब एक में आप दो एरे को जोड़ सकते हो, लेकिन ये उसको ओवरराइट नहीं करेगा। जैसे मैंने माई गर्ल्स लिया, माई गर्ल्स में अगर मैं एक और यहाँ पे बनाता हूँ, ठीक है, एक और बनाता हूँ, जैसे कि मान लो ये ये पे मैं एक और बना देता हूँ, एक और बना देता हूँ, कॉन्स्ट यहाँ कर देता हूँ माय पेरेंट, ऐसे कर देता हूँ, ठीक है। यहाँ पे कर देता हूँ इसको, और मैंने फिर ले लिया, यहाँ पे मैं कर देता हूँ, पहला वाला कर देता हूँ मुकेश, जस्ट समझो, और दूसरे पे ले लेता हूँ श्याम। बहुत ओल्ड नाम ले लिया ना मैंने <laughs> मुझे भी लग रहा है कि मैंने बहुत ओल्ड नाम ले लिया। आ, ये मैंने इसको डिक्लेयर नहीं किया था, इसको डिक्लेयर भी कर देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे बेसिकली क्या होगा, मैं यहाँ पे बेसिकली क्या होगा, मैं यहाँ पे कॉन्कैटिनेट में माई बॉयज़ और माई बॉयज़ में मैं यहाँ पे कॉमा दे के माई पेरेंट ऐसे भी कर देता हूँ। तो ऐसा नहीं होगा कि ये इसके ऊपर ओवरराइट हो जाएगा या ये पहले आ जाएगा या ये बाद में आएगा, ऐसा कुछ नहीं होगा ना, इस चीज़ का आप ध्यान रखना, ठीक है। जिस तरह से लिखा हुआ है ये उसी तरीके से शो होगा। देखो, पहला, दूसरा, तीसरा, सॉरी पहला हो गया, दूसरा, तीन दिया था हमने, ये तीसरा। तो ऐसा नहीं होगा कि ये पहले या ये बाद में, ये पहले ये बाद में, ऐसा कुछ नहीं है। आप अनलिमिटेड टाइप ऑफ ऐड कर सकते हो यहाँ पे इसमें माई गर्ल्स में, ठीक है, क्योंकि कॉन्कैट कॉन्कैट जो है वो एक ही वेरिएबल पे काम करेगा ना। आप ऐसा नहीं कर सकते कि यहाँ पे माई गर्ल्स लिखो, फिर कॉमा माई बॉयज़ लिखो, फिर वहाँ पे डॉट लगाओ, उसके बाद कॉन्कैट करो। तो ये गलती मत करना। ये मैंने बहुत सारे स्टूडेंट जो मैं जब मैं ऑफलाइन पढ़ाता हूँ ना, तो ऑनलाइन तो मैंने अभी अभी स्टार्ट किया है ये यूट्यूब पे, और ऑफलाइन जब मैं पढ़ाता हूँ तो ये गलतियाँ कई बार करते हैं, क्योंकि मैंने वहाँ पे इसके बारे में उनको बताया नहीं था, ठीक है। तो ये गलतियाँ होती हैं, तो ये गलतियाँ मत करना, ठीक है, कि कॉमा के बाद आप दूसरा भी ऐड कर सकते हो। तो वो लोग एक ही चीज़ को बार बार ऐड करते थे, पहले एक को सेव करते थे माई पेरेंट में, मतलब माई चिल्ड्रन पे एक वेरिएबल बना के दो को ऐड किया, फिर उनको तीसरा ऐड करते थे तो उस वेरिएबल पे सेव करवाते थे। तो वैसे नहीं करना आपको, आप वहाँ पे कॉमा का यूज़ कर लो, आपको एक के अंदर जितनी चीज़ों को कॉन्कैट करना है आप वहाँ पे ऐड कर लो, ठीक है। इवन इवन अगर आप वेरिएबल नहीं है आपके पास में, आपके पास केवल एक वैल्यू है, तो आप एक वैल्यू को भी ऐड कर सकते हो, जैसे कि आपने एडिंग वाले सारे फंक्शन पे देखा है ना कि एडिंग हो सकती है, है ना, हमने पुश के थ्रू किया, ऐड किया, है ना, वैसे ही आप इसके थ्रू भी, कॉन्कैट के थ्रू भी ऐड कर सकते हो। ऐसा ज़रूरी नहीं है कि आप उसके थ्रू ही ऐड करो। देखो मैं उसको भी आपको करके दिखाता हूँ। कॉन्कैट के थ्रू भी बहुत बढ़िया से ऐड होता है ये। एक पैराग्राफ लेते हैं और यहाँ लिखता हूँ the concat method also merge, ठीक, string values to an array. ये आपका नोट्स बन गया। ये भी होता है, कैसे होगा, एक पैराग्राफ ले लो, यहाँ पे दे दो आईडी, इसको दे दो शरद ट्वेल्व, ठीक। यहाँ पर मैं ले लेता हूँ हमारा स्क्रिप्टिंग पार्ट और यहाँ पर मैं एक इसी को ले लेता हूँ, ठीक, फ्रूट्स। अब फ्रूट्स को मैं बना देता हूँ इस बार twelve, banana, orange, apple, mango, मेरे पास ये चार वैल्यूज़ है, ठीक है। अब मैं क्या करूँगा, यहाँ पर जाऊँगा और आ, ओके, यहाँ पर जाऊँगा और यहाँ पर मैं फिर से एक देता हूँ कॉन्स्ट, ठीक है, C O N S, const, C O N S, const, ठीक है। अब यहाँ पर मैं एक और वैल्यू देता हूँ, यहाँ पर लिख देता हूँ मैं, मान लो कुछ भी कर देता हूँ, ग्रीन कर देता हूँ, ठीक है। Green is equal to, is equal to मैं यहाँ कर देता हूँ किसमें, फ्रूट्स ट्वेल्व में, फ्रूट्स ट्वेल्व में क्या करो आप, करो कॉन्कैट, कॉन्कैट करो और इसके अंदर पैरामीटर आप पास कर दो, इसके अंदर आप पास कर दो लेमन जो आपको ऐड करना है, ठीक है। इसको डिक्लेयर कर दो। मैंने एक वेरिएबल लिया, कंस नाम का एक वेरिएबल लिया ग्रीन, ठीक है। उसको ग्रीन के अंदर मैंने क्या किया, अपना जो फ्रूट्स था फ्रूट्स को मैंने कॉन्कैट किया और एक वैल्यू को ऐड किया उस पर। अब उसके बाद अब मैं सीधे इसको प्रिंट कर देता हूँ, document dot get element by ID, किसके अंदर, शरद ट्वेल्व के अंदर, dot inner H T M L is equal to क्या हो जाएगा, इज इक्वल टू, अब मैं करूँगा ग्रीन को, क्योंकि मैंने नई वैल्यू बनाई ना ग्रीन, मैंने फ्रूट्स की वैल्यू को भी तो उठा लिया है, फ्रूट्स की वैल्यू को उठा के कॉन्केट करके लेमन जोड़ दिया है। अब मैंने फ्रूट्स को भी ले लिया, उसको ग्रीन में सेव कर दिया, तो मेरे पास क्या क्या आ गया, मेरे पास तो बनाना, ऑरेंज, एप्पल, मैंगो और लेमन भी आ गया ना साथ में। देखो देखते हैं, ये देखो लेमन साथ में आ गया। तो concat method also merge string value, यही वाला banana, orange, apple, mango, lemon, ठीक है। इसलिए मैंने फ्रूट ट्वेल्व को प्रिंट नहीं किया, मैंने ग्रीन को प्रिंट किया, क्योंकि मैंने एक नए वेरिएबल में इसको सेव कर लिया। इसलिए मैंने बोला कि आपको ज़रूरत नहीं है कि आप किसी वेरिएबल को ही कॉन्कैटिनेट करो, आप सिंपल एक स्ट्रिंग को भी पास ऑन कर सकते हो, लेकिन इस मेथड के थ्रू आप करोगे।
ठीक है, होप आपको ये क्लियर हो गया होगा आसानी से, इजी है, बहुत इजी है। अब इसी में एक और देख लेते हैं हम। मैंने बोला भी था आपसे बहुत बड़ा चैप्टर बनने वाला है और मैं चाह रहा हूँ आप इसको पूरा ख़त्म कर लो इस बार। वैसे लास्ट है, इससे इससे ज़्यादा और कुछ है नहीं इसमें, ठीक है। तो आ, मैं आपको इसमें बता देता हूँ स्लाइसिंग के बारे में, ठीक है। तो मैं एस टू लेता हूँ एक और यहाँ पे लिखता हूँ S P I S P sorry S P L I C I N G splicing N S L I C I N G sing array. ये क्या होता है, जो स्प्लाइस मेथड होता है ये बेसिकली क्या करेगा, नए आइटम को एरे में जोड़ देगा, ठीक है। देखो इतने सारे तरीके हैं, कितने सारे मेथड्स बनाए गए हैं JavaScript में एक ही चीज़ को करने के ना, बहुत सारे मेथड है। तो आपको जो मेथड में आप कंफर्ट हो ना, आप वो उस मेथड को यूज़ कर लो, क्योंकि मैंने पहले भी बताया कि सिचुएशन बेस्ड है। स्प्लाइस क्या करेगा, नया मेथड जोड़ देगा। और स्लाइस क्या करेगा, स्लाइस का मतलब क्या होता है, पीस पीस में काटना। तो स्लाइस क्या करेगा, स्लाइस आउट कर देगा एरे से, जितना पीस आप हटाना चाहते हो आप उसको हटा दो। तो वो कैसे करोगे, स्लाइस के थ्रू करोगे। तो पहले मैं आपको एग्जांपल देता हूँ स्प्लाइस का, स्प्लाइस मेथड कैसे काम करता है, ठीक है। तो यहाँ पे पहले एक नोड बनाते हैं, यहाँ लिखते हैं द स्प्लाइस, ठीक, method adds a new element to an array, simple. फिर से एक पी ले लो, एक आईडी ले लो, ठीक, यहाँ पे दे दो शरद थर्टीन, टू वन थ्री हो गया ना, थर्टीन दे दो। यहाँ पे ले लो स्क्रिप्ट। ये तो आप इतना आदी हो गए और आप कर करके कर करके इसको सेम चीज़ें है ना, मैं सेम ले लेता हूँ, बिल्कुल सेम एग्जांपल लेता हूँ, यहाँ पे कर देता हूँ मैं थर्टीन, ओके। अब यहाँ पर मैं आ, इतनी चीज़ों में मैं कुछ ऐड करता हूँ, ठीक है, स्प्लाइसिंग के थ्रू, ओके। तो आ, मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे लिखता हूँ फ्रूट्स। मैं दो प्रिंट नहीं कर रहा ना, मैं इस बार सिंगल प्रिंटिंग पे आपको दिखा रहा हूँ, क्योंकि मैं यहाँ पे अगर इसको नॉर्मल प्रिंट करूँगा तो ये तो banana, orange, apple, mango just print होके आएगा। तो मैं अब डायरेक्ट प्रिंटिंग कर रहा हूँ, ठीक है। फ्रूट्स, तो मेरा फ्रूट्स कौन सा हो गया, थर्टीन। मैं फ्रूट्स थर्टीन को स्प्लाइस करूँगा तो मैं एस पी लिखूँगा, ये देखो आ गया मेरे पास स्प्लाइस मेथड। अब इसके अंदर जब मैं फंक्शनाइज करूँगा तो देखो मुझे क्या करना पड़ेगा, यहाँ पर आ, इंडेक्सिंग के हिसाब से या लेंथ के हिसाब से मैं किसी भी वैल्यू को आपस में एडजस्ट कर सकता हूँ बीच में, ठीक है। जैसे कि मैं यहाँ पे लेता हूँ टू, ठीक है, मैं पहले करता हूँ फिर आपको दिखाऊंगा टू। अब यहाँ पे लेता हूँ कॉमा ज़ीरो, ठीक, फिर कॉमा में लेता हूँ। अब यहाँ पर मैं एक स्ट्रिंग पास करता हूँ, यहाँ पे लेमन, ठीक है, फिर एक कॉमा लगा के स्ट्रिंग पास कर देता हूँ, मैं यहाँ कर देता हूँ कीवी, ठीक है। तो क्या होगा बेसिकली, आप देखो इंडेक्सिंग के हिसाब से आप देखो कि इंडेक्सिंग के हिसाब से टू कहाँ पे, टू किस में आ रहा है, एप्पल पे आ रहा है, है ना। ज़ीरो बनाना हो गया, वन हो गया ऑरेंज और एप्पल हो गया मेरा टू, ठीक। तो मैंने क्या किया, टू, मैं पहले इसका आउटपुट दिखाता हूँ आपको, तब आपको, और मैं पहले पूरा कोड लिख लेता हूँ। Okay, document dot get element by ID, और इसको हम कर देते हैं शरद थर्टीन के अंदर, और dot inner H T M L is equal to simple मेरा फ्रूट्स जो है थर्टीन, इसको मुझको प्रिंट करना है। तो ये जो मैंने लिखा अभी, इसमें क्या होगा, जो पहला पैरामीटर है टू, ये क्या करेगा, ये डिफाइन करता है पहला वाला पैरामीटर ना, ये पैरामीटर, आप चाहे आप यहाँ टू लिखो, थ्री लिखो, फोर लिखो, कुछ भी लिखो इंडेक्सिंग के हिसाब से। तो ये पहला पैरामीटर है, ये डिफाइन करेगा कि किस पोजीशन में आपको नया एलिमेंट डालना है, मतलब स्प्लाइस्ड करना है, ऐड करना है, ठीक है। कहाँ पे आपको ऐड करना है, तो सेकंड पोजीशन में करना है। सेकंड पोजीशन क्या है, इंडेक्सिंग के हिसाब से आप देखो सेकंड पोजीशन क्या है, ज़ीरो वन टू एप्पल। तो ये एप्पल के पहले से लेमन और कीवी एंटर होने शुरू हो जाएंगे, ठीक है। और जो इसमें सेकंड पैरामीटर है ज़ीरो, ये डिफाइन करेगा कि how many element should be removed, मतलब कितने भी एलिम कितने एलिमेंट को आप रिमूव करना चाह रहे हो यहाँ से। तो मैंने क्या कहा, ज़ीरो, मैं अभी किसी भी एलिमेंट को रिमूव करना नहीं चाह रहा हूँ, मैं चाह रहा हूँ यहाँ पर आके वो पुट हो जाए, क्या, लेमन और कीवी दो पे। तो क्या होगा, banana, orange, lemon, kiwi, apple, mango, ठीक है। इस तरीके का मेरे पास आउटपुट आएगा, ऑरेंज के बाद से लेमन और कीवी। फ्रूट्स थर्टीन, शरद थर्टीन, एक मिनट, स्लाइसिंग मैंने, अच्छा मैंने सेव नहीं किया है, ओके, तभी ये ऐसा आ रहा है, ओके ये आ गया। बनाना ऑरेंज, ये देखो लेमन कीवी, उसके बाद एप्पल मैंगो, मतलब बनाना ऑरेंज फिर lemon kiwi apple mango, banana orange lemon kiwi apple mango. मतलब जो सेकंड इंडेक्सिंग के हिसाब से मैंने दिया, ये इसके पहले से वो लेना, यहाँ पे गैप बना देगा और कोई वैल्यू को रिमूव नहीं करेगा, इसके लिए मैंने ज़ीरो दे दिया है।
ठीक है, ये स्प्लाइस्ड होता है। थोड़ा सा आपको अजीब लग रहा होगा लेकिन ये स्प्लाइस मेथड है, कॉमनली यूज़ होती है ये भी। जैसे स्लाइस मेथड कॉमनली यूज़ होती है, वैसे स्प्लाइस मेथड भी बहुत कॉमन यूज़ होती है। ठीक है, अब अगर मान लो मैं वो जो ज़ीरो है, मैं ज़ीरो की जगह पे अगर मैं कर देता हूँ मान लो टू कर देता हूँ, तो क्या होगा, जो टू वैल्यू है लास्ट की, कौन सी, एप्पल और मैंगो, वो मैंगो हट जाएगी, केवल बनाना ऑरेंज लेमन कीवी रहेगा मेरे पास। ठीक है, देखो इसको भी आपको करके दिखाता हूँ। नीचे आ जाओ, यहाँ पर मैं आ, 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 फिर से एक पैराग्राफ ले लेता हूँ, हम्म, और यहाँ पर लिख देता हूँ the S P L I C E splice method. इसको ऐसे लिखना ज़रूरी होता है, मेथड बेस्ट प्रैक्टिस में ले आओ उसको। एड्स न्यू एलिमेंट, ये तो मैंने बता दिया है ना। मेथड ऑल्सो रिटर्न्स रिटर्न्स, ठीक, an array with the deleted element, E L E element. कैसे होगा ये, देखो ये क्या होगा, जैसे कि मैं स्क्रिप्टिंग स्क्रिप्टिंग नहीं, पहले हम ले लो एक पैराग्राफ, यहाँ पे ले लो आईडी, यहाँ पे ले लो शरद 14, नीचे आ जाओ, यहाँ पे ले लो स्क्रिप्ट, और स्क्रिप्ट के अंदर काउंट ले लो, ठीक है। अब यहाँ पे इसको कर दो 14। अब देखो बनाना ऑरेंज एप्पल मैंगो, ठीक है, ये चार हमने यहाँ पे देखा हुआ था, ओके। और तो अब मैं क्या करने वाला हूँ, अब मैं यहाँ करने वाला हूँ कि आम, आ, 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 फ्रूट्स 14 डॉट स्प्लाइस, ठीक, बिल्कुल सेम जो हमने ऊपर किया हुआ था, टू कॉमा टू दे देता हूँ, यहाँ ज़ीरो नहीं दूंगा अब, ठीक है। यहाँ पे कर देता हूँ लेमन सेम, अब यहाँ पे कर देता हूँ कीवी, ठीक है। इसको डिक्लेयर कर देता हूँ document dot get element by ID, और यहाँ पर मैं कर देता हूँ इसको sharad 14 dot inner H T M L is equal to, क्या करना है मुझे, फ्रूट्स 14 करना है, ठीक है। अब आप देखो क्या होगा, मैंने यहाँ टू दे दिया तो क्या होगा, एप्पल और एम मैंगो नहीं है। देखो बनाना ऑरेंज लेमन की भी एप्पल मैंगो गायब हो गया, एप्पल मैंगो नहीं है, क्योंकि हमने दो में बोला रिमूव कर दो आगे की दो वैल्यू को, तो आगे की दो वैल्यू जो रिमूव हो गई, समझ लो इसने उसको रिप्लेस कर दिया।
अगर ये वैल्यू ऐड होती तो इनकी इंडेक्सिंग में फ़र्क आ जाता। जहाँ एप्पल आज टू है, एप्पल क्या हो जाता, फोर हो जाता, है ना, मतलब इंडेक्सिंग पूरी चेंज। तो हमने क्या किया, पूरा रिमूव कर दिया उसको, यहाँ मैंने दे दिया टू, तो ये रिमूव हो गया। ठीक है, ईजी है, ईजी है, है ना। आप रिमूव भी कर सकते हो इसी के थ्रू। रिमूव करने के लिए आपको क्या करना है, आप इसको ज़ीरो कर दो और आपको जो वैल्यू हटानी है जिस इंडेक्सिंग से वहाँ से इसको कर दो। ज़ीरो कर दोगे तो जिस प्लेस से वो हटाएगा उस प्लेस की वैल्यू आ गई और आगे से आप उसको डिलीट कर दो। जैसे आपने दो प्लेस से लिया, इस दो प्लेस से आपने लिया, ठीक है, यहाँ पे आप इन दोनों को डिलीट करो, इन दोनों को डिलीट करोगे तो यहाँ पे एंटर कुछ होगा नहीं। आप सिंपल यहाँ पे जाओ, पहला वाला वैल्यू लो फर्स्ट या सेकंड इंडेक्सिंग से और उसको डिलीट कर दो। ओके, इजी, बहुत इजी। अब आ जाते हैं नीचे स्लाइसिंग पे। स्लाइसिंग क्या काम करेगा, हटाने का, स्लाइस करने का। तो मैं यहाँ एक नोट्स बना देता हूँ, the slice method slices out a part of an array, ठीक है, starting from, from array element. ठीक, अब ये ख़त्म। अब नीचे आ जाओ यहाँ पे, यहाँ पर हम फिर से एक पैराग्राफ ले लेते हैं, आईडी ले लेते हैं, शरद 15 कर देता हूँ इसको। ओके, नीचे आ जाओ, हमारी स्क्रिप्ट ले लो। स्क्रिप्ट में हम सेम लेते हैं कॉम्बिनेशन, सेम एरे को उठाते हैं और यहाँ पे कर देता हूँ 15। चलो अब नीचे आ जाओ। अब ये स्लाइसिंग की अगर हम बात करें तो कैसे करेंगे, तो हम इसमें सीधे स्लाइस मेथड का यूज़ करेंगे। पैरामीटर के अंदर जो हमको देना है वो यहाँ पे हम दे देंगे, ठीक है। लेकिन यहाँ पर आप इंडेक्सिंग का यूज़ मत करो, यहाँ पर आपको लेंथ का यूज़ करना पड़ेगा स्लाइस के अंदर, ठीक है, क्योंकि ये जो सारा का सारा है ये सारा लेंथ है जो हमने पढ़ा था, है ना। तो नीचे आओ यहाँ पर और यहाँ पे आप कर दो आ, एक वेरिएबल बना लेते हैं, ठीक है, उसके अंदर सेव कर देंगे, एक कंस बना लेते हैं, इसके अंदर कर देते हैं new fruit, R U I T, new fruit कर देते हैं, new fruits is equal to, और इसके अंदर मैं कर देता हूँ फ्रूट्स फिफ्टीन, फ्रूट्स फिफ्टीन डॉट, यहाँ पे करो आप स्लाइस, और स्लाइस में लेंथ के हिसाब से आपको कौन सा कटिंग करना है। जैसे मैं बनाना को काटना चाहता हूँ, मैं नहीं चाहता बनाना हो, तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पे सिंपल वन कर दूंगा, मैं ज़ीरो नहीं कर रहा हूँ, मैं लेंथ का यूज़ करूँगा, मैं वन करूँगा, ठीक है।
इंडेक्सिंग जब यूज़ करते हो तो आप वहाँ पे क्या यूज़ करोगे, कर्ली ब्रेसेस नहीं, वहाँ पे आप स्क्वायर ब्रेसेस यूज़ करोगे। इंडेक्सिंग में हमेशा स्क्वायर ब्रेसेस यूज़ होता है, लेंथ में हमेशा राउंड ब्रेसेस यूज़ होता है, ठीक है। ये चीज़ को हमेशा याद रखना। ओके, अब इसको डिक्लेयर कर दिया हमने। अब simple document dot get element by ID, किसके अंदर, शरद 15 के अंदर। Okay, inner H T M L is equal to new fruit, यहाँ मैं न्यू फ्रूट कर देता हूँ, न्यू फ्रूट्स। नेटवर्क कनेक्शन कहाँ से आ गया, न्यू फ्रूट्स, ओके ये वाला, ठीक। स्लाइसिंग के हिसाब से अब नीचे आ जाओ, देखो बनाना कट गया, ऑरेंज एप्पल मैंगो बचा है, ऑरेंज एप्पल मैंगो। पहला वाली जो हमने लेंथ दी थी, पहला वन टू थ्री फोर, इसमें वन को काट दो, वन को स्लाइस कर दो, उसने स्लाइस कर दिया, ऑरेंज एप्पल मैंगो उसने ले लिया। अब आपको एक चीज़ और ध्यान रखनी है, आपको अगर देखना रहता है ना कि ये आ, आ, जो कटिंग हुई है वो कटिंग किस चीज़ की हुई है, ठीक है, तो वो मैंने आपको बताया था पिछले वाले वीडियो में भी, यहाँ पर मैंने आपको बताया था कि आप कैसे देखोगे उसको। ये देखो शिफ्ट में मैंने आपको बताया था इस पर, ठीक है। ये हो गया सिंपल स्लाइस मेथड। हाँ, स्लाइस मेथड में एक चीज़ का ध्यान रखना आप, जब भी अपन स्लाइस मेथड का यूज़ करेंगे या कटिंग अपेंडिंग वाली चीज़ें यूज़ करेंगे, उसको पुराने वाले वेरिएबल में सेव मत करवाना, हमेशा एक नया वेरिएबल बनाना, क्योंकि स्लाइस मेथड हमेशा ये काम करता है ना। स्लाइस मेथड में आपको एक नए वेरिएबल पे ही स्लाइस करना पड़ेगा, इसलिए मैंने देखो यहाँ पे एक नया वेरिएबल डिफाइन किया और उसको मैंने प्रिंट किया। तो जब भी आप स्लाइस मेथड का यूज़ करोगे, नया वेरिएबल का यूज़ करोगे, ठीक है, क्योंकि स्लाइस मेथड कभी भी कोई भी सोर्स जो रहता है, जैसे कि ये अरे एक बना हुआ अरे है, ठीक है, ये एक प्री डिफाइंड अरे है, ठीक है, पहले से बना हुआ है, इसके अंदर की चीज़ों को वो कटिंग या रिमूव, वो रिमूव नहीं कर रहा है, वो डिलीट नहीं कर रहा है, ध्यान दीजिएगा ना, हम स्लाइस कर रहे हैं, उसके अलग कर रहे हैं पार्ट को तोड़ के, तो क्या होगा कि वो कभी भी जो ओरिजिनल फाइल है ना उस पर अपेंड नहीं करता या उस पर कोई भी एडिट नहीं करेगा, मॉडिफाई नहीं करेगा। उसके लिए आपको एक नया एरे करना पड़ेगा, या तो आप जो स्लाइस कंटेंट है उसको आप उसमें जोड़ लो नए एरे में, या फिर जो आउटपुट बचता है रेस्ट आफ्टर स्लाइसिंग आप उसको जोड़ लो। जैसे हमने इस पर आफ्टर स्लाइसिंग को डिस्प्ले कर दिया है, ठीक है, तो इस चीज़ का हमेशा ध्यान रखना। अब अगर आपको दो तीन एरे काटना रहता है आपस में, जैसे आपको मान लो आम, आ, एक तरह से आप ले लो कि आम, और आ, इस पे ले लेते हैं, ये ले लेते हैं, और आम, इस पे लगभग एक ये हो गया, ये हो गया, हाँ ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है, मैंने आपको बता दिया है लगभग उसको, ठीक है। अब इसमें जो मैंने टू स्ट्रिंग वाला फंक्शन आपको बताया था, मैंने बताया है ना, to string to string to string मैंने बता दिया है, टू स्ट्रिंग मैंने बता दिया है, yes yes yes, to string भी हो गया। लगभग लगभग आपका आ, इस एरे वाले मेथड में लगभग बहुत कुछ आपका कवर हो गया है, ठीक है। आई थिंक और कुछ बचा नहीं है, नहीं और कुछ नहीं बचा है, पुश मैंने बता दिया, ये सब हो गया। ओके गाइस, आई थिंक लगभग आपका अरे ख़त्म हो गया है मेथड, इसमें और कुछ है नहीं। बाकी तो मिनिमम मैक्सिमम है, वो तो वो तो यूज़ होता नहीं है, बहुत ज़्यादा यूज़ होता नहीं है। और मिनिमम मैक्सिमम जैसे हम नंबर में यूज़ किए थे, जैसे हम स्ट्रिंग पे यूज़ करते हैं मेथड्स पे, वैसे ही सेम रहता है मिनिमम वैल्यू मैक्सिमम वैल्यू। तो जब हम उसमें कोई इंटीजर वैल्यू पास करते हैं तभी वो एग्जीक्यूट होता है, अदरवाइज स्ट्रिंग में तो आप मिनिमम मैक्सिमम निकाल ही नहीं सकते क्योंकि लेंथ बेस होता नहीं है वो, है ना। तो आई थिंक ये आपका हो गया है कंप्लीट। और अब चलते हैं नेक्स्ट चैप्टर की तरफ, हमारा फोर्टीन्थ, मैं इसको सेव कर देता हूँ, हमारा फोर्टीन चैप्टर, जिसमें मैं आपको अरे को सॉर्ट करना बताता हूँ कि सॉर्टिंग जो होती है एरे में तो कैसे होती है, क्योंकि देखो ये मिस अरेंज होता है ना कई बार, ए यहाँ पे है, बी यहाँ पे है, सी यहाँ पे है, अलग अलग अल्फ़ाबेटिकली होता है, तो ये मिस अरेंजमेंट कहते हैं इसको। तो उसको आपको प्रॉपरली सॉर्ट आउट कैसे करना रहता है जब अलग अलग तरीके से अलग अलग जगह से इनपुट आते हैं, वो भी अनअरेंज इनपुट, तो उसको सॉर्टिंग कैसे होती है उसके बारे में डिस्कस करेंगे, ठीक है। चलो ख़त्म करते हैं ये वाला चैप्टर। ओके।